नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि ऐसे कौन से उपाय है जिससे आपके मुंह की बदबू ख़त्म हो जाएगी। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी लक्षण, कारण और इसके इलाज मुंह की बदबू को ख़त्म करने के। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। मुंह की बदबू एक आम समस्या है। आमतौर पर कहा जाता है कि दांत या मुंह की ठीक से सफाई नहीं करने पर मुंह की बदबू होती है, लेकिन मामला इतना सीधा नहीं है। इसके कई ऐसे कारण हो सकते हैं जिसके बारे में मरीज ने सोचा भी नहीं होगा। मुंह की बदबू लंबे समय तक बनी रहे तो इसे हेलिटोसिस बीमारी कहा जाता है। इसका इलाज ज़रूरी है, अन्यथा गंभीर परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि मुंह से बदबू आने के लक्षण क्या है। गले में छाले होना, नाक बहना, लगातार खांसी बनी रहना और बुखार आना। मुंह की बदबू के कारण दांत गिर सकते हैं, मसूड़ों में दर्द हो सकता है और खून निकल सकता है। मुंह की दुर्गंध के कई कारण हो सकते हैं। कुछ मौखिक यानी मुंह से जुड़े कारण हैं तो कुछ मुंह से सीधे तौर पर संबंधित नहीं है। मुंह या दांतों की साफ सफाई नहीं होने के अलावा मुंह में घाव संक्रमण से पस पड़ना बदबू के अहम कारण है। मुंह का कैंसर भी बदबू का कारण बनता है। गैर मौखिक कारण में कई गंभीर बीमारियां शामिल है। डायबिटीज़, किडनी की बीमारियां आदि बीमारियां शामिल है। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कुछ ऐसे आयुर्वेदिक तरीके मुंह की बदबू से बचना है तो सबसे पहले मुंह और दांतों की अच्छे से सफाई ज़रूर करें। यह काम सुबह और रात में किया जा सकता है। अच्छी क्वालिटी का टूथब्रश और पेस्ट इस्तेमाल करें। टंग क्लीनर से जीभ भी अच्छी तरह साफ करें। आमतौर पर जीभ के ऊपर जमी परत बदबू का कारण बन सकती है। इसके अलावा पर्याप्त मात्रा में पानी पिए। पानी पीते रहने से मुंह साफ रहता है। दांतों में फंसा खाना निकल सकता है, जो बदबू का सबसे बड़ा कारण होता है। वहीं इस बीमारी से निपटने में ग्रीन टी भी फायदेमंद होती है। ग्रीन टी में मौजूद एंटीबैक्टीरियल तत्व से दुर्गंध दूर होती है। माउथ फ्रेशनर के रूप में सूखे धनिए का इस्तेमाल करें। लौंग और सौंफ का उपयोग भी किया जा सकता है। तुलसी की पत्तियां चबाकर मुंह की दुर्गंध भगाने का सबसे कारगर तरीका है। सुबह और शाम तुलसी के तीन चार पत्ते रोज चबाएं। इसी तर्ज पर अमरूद के पत्ते भी चबाए जा सकते हैं। इससे तत्काल फायदा मिलता है। मुंह की बदबू दूर करने का एक और तरीका सरसों के तेल और नमक की मालिश करें।
हथेली में थोड़ा सरसों का तेल और एक चुटकी नमक मिलाएं। इस मिश्रण से मसूड़ों पर मालिश करें। न केवल मसूड़े मजबूत होते हैं बल्कि मुंह की बदबू भी चली जाएगी। आयुर्वेद के अनुसार अनार के छाल इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसका इलाज है छाल को पानी में उबाल लें और रोज़ इससे कुल्ला करें। जो लोग नकली दांत का उपयोग करते हैं वे इसकी सफाई का अच्छी तरह ख्याल रखें। शराब और तंबाकू का सेवन न करें। जो लोग तंबाकू खाते हैं उनके मुंह में लगातार बदबू आती रहती है। खाने में प्याज और लहसुन के उपयोग से बचें। उपयुक्त सावधानी बरतने और घरेलू इलाज करने के बाद भी बदबू बनी रहती है तो डॉक्टर से संपर्क करें। डॉक्टर इसका सही इलाज बताएगा कि आपको आखिर प्रॉब्लम क्या है। तो देखा फ्रेंड्स आपने, यह थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि मुंह की बदबू किस तरह से ख़त्म की जा सकती है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।